हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Welcome है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे defence institute of advance technology यानी डाइट की तरफ से निकलने वाली अपडेट के बारे में। दोस्तों यहाँ पे फ्रेशर्स के लिए बहुत ही बड़ी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि यहाँ पे आपको डीआरडीओ स्पॉन्सर्ड रिसर्च प्रोजेक्ट में काम करने का मौका मिलेगा। और दोस्तों यहाँ पे पोस्ट बहुत अच्छी है और यहाँ पे Exam की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है और सैलरी भी आपको बहुत अच्छी मिल जाएगी। अब यहाँ पे क्या पोस्ट रहेगी, कितनी वैकेंसी है, यहाँ पे आपका जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है और एज लिमिट का क्राइटेरिया क्या फॉलो होगा, सैलरी कितनी मिल जाएगी, यहाँ पे सिलेक्शन किस बेसिस पे होगा और इसमें अप्लाई कैसे करना, इन सभी चीज़ों के बारे में आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, बीच में से स्किप मत करना। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अपडेट है यहाँ पे डाइट की तरफ से, जो कि जिसका एडवर्टाइजमेंट नंबर है three two two zero two four slash J R F slash S R F slash D I A T D U. अब यहाँ पे जो जे आर एफ और एस आर एफ की recruitment है, कॉल फॉर एप्लीकेशन, यानी आपके आपकी जो पोस्ट है वो है आपकी जूनियर रिसर्च फेलो और सेकंड पोस्ट है सीनियर रिसर्च फेलो। तो फर्स्ट पोस्ट की पहले बात करें तो जूनियर रिसर्च फेलो, तो यहाँ पे आपकी तीन वैकेंसी है, जिसमें अगर आपने बी बीटेक या एमएससी किया है with first division with NET GATE तो आप यहाँ पे एलिजिबल हो और अप्लाई कर सकते हो। इसी के अलावा अगर आपका नेट और गेट नहीं है तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पे आपको एक और ऑप्शन दिया है, अगर आपने एम ई एम टेक किया है इन फर्स्ट डिवीजन ग्रेजुएशन में एज वेल एज यहाँ पे आपने पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल में, तो भी आप यहाँ पे एलिजिबल हो और अप्लाई, अप्लाई जो है वो कर सकते हो। तो यानी टोटल यहाँ पे आपके पास तीन ऑप्शन है। अब यहाँ पे जो वैकेंसीज निकल के आई है वो वैकेंसी है departmental, department of electronics engineering इस इंस्टीट्यूट के लिए। ओके, अब यहाँ पे जो है तीन, जैसा कि मैंने आपको ऑप्शन दिए, फर्स्ट है B BTech MSc with यहाँ पे आपका first division with NET GATE, और इसके अलावा नेट और गेट अगर आपने नहीं किया तो भी एलिजिबल हो। और तीसरा option M E M tech first division both graduate and post graduate level. तो ये तीन ऑप्शन है। अब यहाँ पे बात करें तो आपकी एज लिमिट जो है वो 28 से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। मैक्सिमम एज लिमिट इसकी जो है वो है 28। सैलरी की बात करें तो यहाँ पे अगर आप नेट गेट नहीं किया है और यहाँ पे अप्लाई कर रहे हो तो आपको यहाँ पे सैलरी 25 से 28 मिल जाएगी। और अगर आपने यहाँ पे जो है वो नेट गेट कर रखा है या फिर एम ई एम टेक किया है तो आपको यहाँ पे सैलरी 37,000 आपको मिल जाएगी फर्स्ट एंड सेकंड ईयर के लिए। ओके, तो पर मंथ के लिए है, यानी फर्स्ट और सेकंड ईयर का आपको यहाँ पे सैलरी 37,000 मिल जाएगी। और उसके तीसरे साल यानी उसी के बाद तीसरे साल आपको यहाँ पे सैलरी जो है वो 42,000 यहाँ पे आपको पर मंथ मिल जाएगी। तो ये तो बात हुई पोस्ट नंबर वन की, जो कि है आपकी जूनियर रिसर्च फेलो, जिसमें तीन वैकेंसी है।
अब यहाँ पे तीस जो सेकंड है पोस्ट उसके बारे में बात करेंगे, सीनियर रिसर्च फेलो। तो यहाँ पे दो वैकेंसी है। फिर यहाँ पे आपका बी बीटेक एमएससी अगर आपका है with first division with NET और गेट, तो आप यहाँ पे एलिजिबल हो, अप्लाई कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पे अगर आपने एम ई एम टेक कर रखा है और दोनों में ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल में आपका यहाँ पे फर्स्ट डिवीजन है तो भी यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो। साथ ही यहाँ पे आपका दो साल का इंडस्ट्रियल टीचिंग या फिर रिसर्च जो है वो इन, आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए in the relevant fields is mandatory to the position of SRF. तो एसआरएफ के लिए आपके यहाँ पे दो साल का एक्सपीरियंस आपका होना चाहिए। आपको इंडस्ट्रियल हो, टीचिंग हो या फिर रिसर्च जो है एक्सपीरियंस हो। ओके, साथ ही साथ इसमें जो एज लिमिट है वो आपकी रहेगी मैक्सिमम थर्टी ईयर्स। तो यहाँ पे आपकी मैक्सिमम थर्टी ईयर्स आपकी एज लिमिट होनी चाहिए। सैलरी आपको इसमें पर मंथ तीन साल के लिए forty two thousand, forty two thousand आपको मिल जाएगी, पर मंथ की बात कर रहा हूँ। ओके, तो जैसा कि यहाँ पे ये जो अपडेट है और ये जो आपकी जॉब है ये परमानेंट नहीं रहेगी, ये टेम्परेरी जॉब है for a period of three years. Okay, तो तीन साल की ये आपकी टेम्परेरी पीरियड के लिए ये जॉब आपकी रहने वाली है। यहाँ पे एग्जाम की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो, जैसा कि मैंने आपको बताया था। अब सिलेक्शन किस बेसिस पे होगा, तो यहाँ पे आपका इंटरव्यू रहेगा जो कि इन पर्सन या फिर वाया वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग भी हो सकता है। तो यहाँ पे आपका जो है वो ऐसा क्लियर नहीं किया है कि कौन सा होगा, किस मीडियम से होगा, इन पर्सन होगा या फिर वाया वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग होगा। ओके, तो यहाँ पे इन दोनों में से कुछ भी हो सकता है, ये आपको डिसाइड करके जो इंटीमेट कर दिया जाएगा कि आपका कौन सा इसमें मेथड यूज होगा आपका इंटरव्यू में, इन पर्सन या फिर वाया वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग। अच्छा, अब यहाँ पे एग्जाम की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है जैसा कि आप लोग जानते हो, लेकिन यहाँ पे बहुत सारी अपडेट्स ऐसे निकलती है, बहुत सारी जिसमें कि यहाँ पे एग्जाम की रिक्वायरमेंट रहती है। तो अगर आप किसी भी Government Exams की प्रिपरेशन कर रहे हो तो यहाँ पे आप उसके लिए ऑल इन वन नोट्स में एनरोल कर सकते हो, जिसमें आपको ये सभी सब्जेक्ट्स के नोट्स मिल जाएंगे। साथ ही साथ अभी हमने इसमें अपडेशन किया है, अपडेशन में आपको Current Affairs और 5000 GK के क्वेश्चंस मिलेंगे जो आपको सभी तरह की Government Exams में हेल्प करेंगे। तो अभी इसमें स्पेशल ऑफर चल रहा है जो कि लिमिटेड टाइम के लिए है। अभी अगर आप यहाँ पे इसमें एनरोल कर सकते, अगर आप करोगे तो यहाँ पे आपको डिस्काउंट अच्छा खासा मिल जाने वाला है। तो अगर आप इसमें एनरोल करना चाहते हो तो इसकी लिंक आपको हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां पे जाके आप इसमें डायरेक्ट एनरोल कर सकते हो। और तो और अगर आपको इसकी फुल डिटेल्स चाहिए, इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन अगर आप चाहते हो तो इसकी लिंक भी आपको जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां पे जाके आप इसमें फुल डिटेल्स ले सकते हो।
अच्छा, अब बात आती है यहाँ पे हाउ टू अप्लाई। उससे पहले देख लेते हैं यहाँ पे नोट में एज रिलैक्सेशन दे रखा है। अब इसमें अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो है ट्वेल्थ अगस्त 2024 और यहाँ पे एज लिमिट के बारे में भी रिलैक्सेशन आपको दिया गया है। तो ओबीसी एनसीएल के लिए तीन साल है, बाकी SC, ST, women and PWBD categories वालों के लिए यहाँ पे पाँच साल, अप टू फाइव ईयर्स यहाँ पे रिलैक्सेशन देखने को मिलेगा। और यहाँ पे नोट में लिखा गया है कि recruited fellow shall be encouraged to registered for PhD at this institute through proper channel as per DIET norms. Okay, तो यहाँ पे जो रिक्रूटेड फेलोज होंगे वो चाहते हैं अगर encourage shall be encourage to registered for PhD, तो पीएचडी के लिए भी यहाँ पे रजिस्टर कर सकते हैं इसी इंस्टीट्यूट में। ओके, तो ये बात भी आपको ध्यान में रखनी है। साथ ही साथ यहाँ पे बात करेंगे हाउ टू अप्लाई के बारे में, तो यहाँ पे ब्रीफ बायोडेटा आपका चाहिए, ड्यूली साइन होना चाहिए, application form available on website जो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएगा। तो वहाँ से आपको जो है इसमें आ, क्या करना होगा, आपका पूरा एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है, कुछ आपको डॉक्यूमेंट्स वगैरह सर्टिफिकेट्स वगैरह जो है वो इसमें अटैच करने हैं, proof of date of birth देना है, और बाकी जो भी आपके जो मार्कशीट्स वगैरह डिग्री सर्टिफिकेट्स होंगे वो आपको ईमेल करना है प्रिंसिपल इन्वेस्टिगेटर, जिनकी ईमेल आईडी है Basil Raj dot A at D I A T dot A C dot in. Okay, P D F form में आपको भेजना पड़ेगा एज ए सिंगल फाइल, तो सिंगल फाइल में पीडीएफ में आपको ये सब भेजना होगा, जिसमें सब्जेक्ट टाइटल होना चाहिए एप्लीकेशन फॉर प्रोजेक्ट एसोसिएट या फिर एसआरएफ ऑन और बिफोर यहाँ पे 12 अगस्त से पहले पहले। ओके, अब यहाँ पे आपको कुछ original applications with all necessary and other supporting documents at the time of interview. Okay, interview के टाइम आपको यहाँ पे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स और सर्टिफिकेट्स और जो आपकी डिग्रीज है वो आपको कैरी करनी होगी, ओके, वेरिफिकेशन के लिए। तो दोस्तों और भी यहाँ पे टर्म्स कंडीशंस वगैरह हैं बेसिक सी, और यहाँ पे और भी चीज़ें हैं। Selected candidate is required to join duty immediately on receipt of the offer letter, वो तो हो ही जाता है, चलिए कोई बात नहीं। यहाँ पे आपको एक नंबर भी प्रोवाइड किया गया है, doctor A A Basil Raj P I, जो कि डिपार्टमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग के यहाँ पे प्रिंसिपल हैं, तो उनका नंबर भी यहाँ पे आपको शो हो जाएगा zero two zero two four six zero four five two four slash एक और नंबर है, अगर पीछे एट वन लगा देते हैं, और दूसरा नंबर है यहाँ पे, तीसरा नंबर है स्लैश जिसमें लास्ट में अगर थ्री वन लगा देते हैं। तो यहाँ पे अगर आपको कोई भी तरह की कोई यहाँ पे दिक्कत आ रही है, कुछ क्वायरी है, तो यहाँ पे इसमें कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको कुछ और क्वायरी है तो कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट भी कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना। दोस्तों यहाँ पे अगर आपको अपडेट अच्छी लगी हो तो अपने सभी दोस्तों के साथ इसको शेयर कर देना, और यहाँ पे अगर आप हमारे इस चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो सब्सक्राइब भी कर देना। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।